दोस्तों, ये है whiteboard animation video. Whiteboard animation का इस्तेमाल किया जाता है इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाने के लिए। बहुत सारे लोग इसको हाथ से लिखने वाले video के नाम से भी जानते हैं। इस video में हम जानेंगे कि कैसे whiteboard animation video आप बना सकते हैं। इसके सॉफ्टवेयर के बारे में आपको जानकारी दूंगा, कौन सा सॉफ्टवेयर आपको चाहिए, किस तरह से आप पूरी प्रोसेस करके एक whiteboard animation video बना सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं अभिमन्यु भरद्वाज आपका स्वागत करता हूं my big guide smart class में। इस चैनल पर मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए ढेर सारी टिप्स और ट्रिक्स। तो अगर आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, उसी से आपको लेटेस्ट video का नोटिफिकेशन मिलने वाले हैं। और अगर आपने हमारे पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में सभी के लिंक दिए गए हैं, वहां से जाके आप देख सकते हैं। बोर्ड Animation बनाने के लिए हम जिस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करने वाले हैं वो सॉफ्टवेयर है Videoscribe, और ये इस Animation software के लिए सबसे पॉपुलर एप्लीकेशन है। एक साल के लिए अगर इस सॉफ्टवेयर को आप लेंगे तो ये पाँच से छः हज़ार के बीच में आ जाता है। लेकिन अगर आप इसको टेस्ट करना चाहते हैं तो आप फ्री ट्रायल भी टेस्ट कर सकते हैं। हमने इसे डाउनलोड कर लिया है और यहाँ पर एक अकाउंट भी बना लिया है। तो हम यहाँ से ईमेल आईडी और पासवर्ड डालकर इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। जब आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे कॉर्नर में आपको लिखा दिखेगा क्रिएट अ न्यू स्क्राइब। यहाँ पर जो आपको दो फाइलें दिख रही हैं, एक तो Videoscribe की तरफ से दी गई है और एक फाइल हमने पहले बनाई थी। यहाँ पर हमने एक इंट्रो बनाया था। यहाँ पर ये जो इंट्रो है इसको मैं आपको पहले प्ले करके दिखा देता हूँ किस तरह से ये इंट्रो मैंने बनाया था। तो ये जो बटन है यहाँ से इसे प्ले करेंगे। ये देखिए, ये इंट्रो कुछ इस तरह से मैंने तैयार किया था। अब मैं आपको यही बताऊंगा कि ये सारी चीज़ें आप Videoscribe में कैसे तैयार कर सकते हैं। तो चलिए ये जो बटन है इससे बाहर निकलते हैं और जाते हैं क्रिएट अ न्यू स्क्राइब के ऑप्शन पर। जब आप यहाँ पर पहली बार इसको ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो ऊपर यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे। ये कट कॉपी पेस्ट के हैं, ये जो बटन है वो एक्सपोर्ट करने के लिए है। अगर आपको अपने स्लाइड में कोई म्यूजिक ऐड कराना है तो यहाँ पर आपको जाना है। अपनी आवाज़ अगर रिकॉर्ड करनी है, वॉइस ओवर करना है तो यहाँ पर जाना है। कोई बैकग्राउंड अगर आपको बदलनी है अपने इस स्लाइड की तो आपको यहाँ पे जाना है। ये हैंड का ऑप्शन है। फिलहाल हम चीज़ें और टेक्स्ट कैसे लेके आते हैं, इमेज कैसे लेके आते हैं, तो नीचे आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल रहे होंगे। एक है ऐड न्यू इमेज का, दूसरा टेक्स्ट का और तीसरा ग्राफ का। तो पहले हम यहाँ पर इमेज इंसर्ट करके आपको दिखा देते हैं। इस पर क्लिक आपको करना है। तो जब आप इस ऑप्शन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको रिसेंटली यूज्ड इमेज दिखाई देंगी। रिकमेंडेड इमेजेस का ऑप्शन यहाँ पर आएगा। ये देखिए, यहाँ पर ढेर सारी जो इमेज है अभी के समय में जो इस्तेमाल की जा रही हैं ज़रूरत से ज़्यादा, वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगी। अगर जो प्रीमियम इमेजेस हैं जो आपने परचेज किए हैं वो आपको यहाँ दिखाई देंगी। और यहाँ पर ढेर सारे जो एरो हैं, बिल्डिंग्स हैं, कॉल आउट ऑप्शंस हैं, इमोजी हैं। अगर आपको मनी से रिलेटेड कोई क्लिप आर्ट चाहिए तो वो आपको यहाँ मिल जाएगी। पीपल्स से रिलेटेड कोई क्लिप आर्ट चाहिए तो आपको यहाँ पे मिल जाएगी।
सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। तो आप देखेंगे यहाँ पे जो रिकमेंडेड इमेजेस दी गई हैं वो आज का जो टाइम चल रहा है, जो कोरोना टाइम चल रहा है, उससे रिलेटेड दी गई हैं कि कैसे आपको मास्क यूज़ करना है, कैसे आपको हाथों को सैनिटाइज करना है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। तो हम यहाँ पर ये जो पहला वाला जो क्लिप आर्ट है इसको यूज़ करेंगे, इसको हम सेलेक्ट करेंगे और जैसे हम इसे सेलेक्ट करेंगे तो देखिए हमारी स्लाइड पर आ जाएगा। तो यहाँ पर आप इसको कहीं भी खिसका के रख सकते हैं, आप चाहें तो इसको इस तरह से घुमा भी सकते हैं। जिस पोजीशन में आपको इसे रखना है उस पोजीशन में आप इसे रख सकते हैं। जैसे आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो नीचे आपको ये यहाँ पे ऑप्शन और डिस्प्ले होगा, ये है set camera to current position, यानी जो इसका वर्चुअल कैमरा है वो यहाँ पर इस चीज़ को फोकस करेगा। आप देखिए बीच बीच में इसका इमरजेंसी बैकअप भी लेता जाता है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे जो कैमरा है इसको आप करंट पोजीशन पे सेट कर दीजिए ताकि ये इस डिस्प्ले से बाहर ना जाए। और दूसरी चीज़, अब चलिए आगे बढ़ते हैं। इस पर डबल क्लिक जब आप करेंगे तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट इमेज का ऑप्शन मिलेगा, इसके बाद ग्राफिक फिल्टर्स का ऑप्शन मिलेगा। आप ब्लर, ग्लो, वाइटनेस, सेचुरेशन और कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा सकते हैं। यहाँ ये जो अगला ऑप्शन है वो है ड्राइंग ऑप्शन का, और ये मेन ऑप्शन है जिसके लिए लोग इस सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करते हैं। ओनली ड्रॉ स्ट्रोक्स, यानी ये जो लाइंस बनी है इनको ड्रॉ किया जाएगा। यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको मिलेंगे, ड्रॉ, मूव इन और फेड इन। तो पहले ड्रॉ वाला ऑप्शन हम देख लेते हैं, इस पर सेलेक्ट करेंगे हम और यहाँ से प्रीव्यू को चेक करेंगे। तो ये देखिए ये जो स्टॉक है कुछ इस तरह से ड्रॉ किया जाएगा जब आप इस Animation को प्ले करेंगे। ये देखिए इस तरह से बन गया। अब दूसरा ऑप्शन हम यूज करते हैं यहाँ से, यानी मूव इन वाला। और मूव इन जैसे आप यूज करेंगे तो ये बताएगा कि ये आपके स्लाइड पर किस डायरेक्शन से जो पिक्चर है वो आएगी। तो यहाँ से आप डायरेक्शन ले सकते हैं, देखिए ये वाली डायरेक्शन हो या ये वाली डायरेक्शन हो। इसके बाद में स्मूथ चाहिए आपको, ओवरशूट चाहिए, बाउंस चाहिए, किस तरह का जो मूव इन है वो चाहिए आपको, किस तरह से जो इमेज आएगी। तो हम यहाँ पे स्मूथ ले लेते हैं और प्ले करके देखते हैं। तो देखिए जो Animation हमने जहाँ से लगाया था वहीं से ये Animation इस तरह से मूव करता हुआ आएगा। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और मिलता है कि ये इमेज आपको फुल कलर में चाहिए, सिर्फ आउटलाइन में चाहिए, ग्रे स्केल में चाहिए, किस तरह से चाहिए। यहाँ पे आप आउटलाइन सेलेक्ट करेंगे तो सिर्फ आपको आउटलाइन दिखाई देगी। किसी भी इमेज की ग्रे स्केल लेंगे तो कलर्स आपके गायब हो जाएंगे और वो इमेज जो है वो ग्रे स्केल में यानी ब्लैक एंड व्हाइट में आ जाएगी। अब यहाँ नीचे आप देखेंगे एक ऑप्शन और है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, हर इमेज के लिए आपको अलग-अलग इस्तेमाल करना है। Animation फुल कितने टाइम का होगा, पॉज कितने टाइम का लिया जाएगा और जो आपका जो एक इमेज से दूसरी इमेज वाला जो ट्रांजिशंस है वो उसमें कितना टाइम लगेगा। तो Animation यहाँ पर 8 सेकंड का दिया गया है, आप इसको जितना कम करेंगे उतना Animation आपका फास्ट होगा। मैंने इसको 4 सेकंड पे कर दिया है, प्ले किया, ये देखिए।
पहले से ये जो Animation है वो फास्ट हो रहा है। अब इसको और थोड़ा सा फास्ट करना है, आपको और सेकंड्स कम कर देनी है और फिर से प्ले करना है। तो देखिए और फास्ट ये यहाँ से चलने लग गया। इसके बाद में यहाँ पर आपको अगला जो ऑप्शन मिलेगा ड्राइंग हैंड्स का मिलेगा। यहाँ से आप अलग-अलग तरह के जो हाथ हैं वो ले सकते हैं। तो ये रेड पेन वाला हाथ है तो ये इस तरह से काम करेगा। इसके बाद में यहाँ पर ये एक कुछ एक इलेक्ट्रिक हैंड है वो इस तरह से काम करेगा। यहाँ पर ये जो स्टेंसिल्स है वो इस तरह से काम करेगा। कुछ हाथ, एक राइट हैंड दिया गया है, एक लेफ्ट हैंड दिया गया है तो वो इस तरह से काम करेगा। इसके बाद में यहाँ पे ढेर सारे जो अलग-अलग पेन हैं वो दिए गए हैं। आप किसी भी पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने Animation के लिए। ग्रीन वाला पेन अगर आप यूज़ करेंगे तो सिर्फ जो पेन है वो आपके Animation को बनाएगा। तो पेन हम लेके देख लेते हैं ग्रीन वाला, और यहाँ से इसे ओके करते हैं और ये जो नीचे बटन है इससे आपको ओके करना है। अब आपको देखना है कि Animation काम कैसे करेगा, कैसा लगेगा मेरा ये जो Animation है जब मैं इसे रिकॉर्ड करूंगा। तो यहाँ पे प्ले का बटन आपको मिलेगा, बस प्ले करेंगे आप, देखिए ये आपका Animation बनके तैयार हो गया। और जब ये Animation शुरू हुआ था तो छोटा था, अब ये जूम हो गया है। तो जूम करने से रोकने के लिए आपको इसे क्या करना है, आपको यहाँ इस बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जूम एट एंड पर जो टिक है उसको हटा देना है। दोबारा से हम प्ले करते हैं, ये देखिए अब ये जो इमेज है वो जूम नहीं होगी। अब एक के बाद दूसरी इमेज पे कैसे ट्रांसफ़र करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जब ये इमेज आपकी कंप्लीट हो जाए तो आपको एक इमेज और यहाँ पे ऐड करानी है। तो अब इस बार हम एक सिस्टम ऐड करा लेते हैं और इसको हम थोड़ा सा इससे दूर रखेंगे। ये उठा के हमने यहाँ पे रख लिया। तो जब ये इमेज कंप्लीट बन जाएगी तो जो Animation है आप नीचे देख रहे हैं यहाँ पर एक टाइमलाइन चल रही है, वो अगले Animation पर चला जाएगा। अब इसके लिए भी हम अलग से हैंड या ड्रॉ जो कुछ भी है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ से इसके लिए ये जो लाल कलर की पेंसिल है उसको सेलेक्ट करते हैं, इसे यहाँ से ओके करते हैं और इस Animation की जो टाइमिंग है यहाँ से हम सिर्फ चार सेकंड के लिए, साढ़े चार सेकंड के लिए रखते हैं और यहाँ से इसे डन कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक क्लिप आर्ट आ गई और एक यहाँ पे क्लिप आर्ट आ गई। अब दोनों को कैसे प्ले करेंगे आप, यहाँ पे जाएंगे और प्ले कर देंगे। तो पहले ये प्ले होगा, उसके बाद ये चला जाएगा, उसके बाद ये वाला जो Animation है वो प्ले होने लग जाएगा। तो इस तरह से आप जितनी सारी चीज़ें स्लाइड शो में जोड़ते जाएंगे उतने ही Animation आगे अपने आप बढ़ता जाएगा। देखिए इसको जूम आउट करूंगा तो दोनों इमेजेस आपको यहाँ पे दिखाई देंगी। अब यहाँ पे अगर कुछ लिखना है तो यहाँ से आप टेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है उसको ले लीजिए और यहाँ पे आप जो चाहेंगे वो आप लिख पाएंगे। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ mybigguide यहाँ पे आपको ढेर सारे फॉन्ट्स मिल जाएंगे, आप जो चाहें वो फॉन्ट ले सकते हैं। यहाँ से इसको सेंटराइज करना है सेंटराइज कर लीजिए और यहाँ से डन कर लीजिए। इसको भी आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हैं। अब पहले हमने कौन सा Animation ऐड किया था, ये वाला, उसके बाद ये वाला, फिर बाद में हमने टेक्स्ट लिया है। तो ये तीनों अपने क्रम से ही चलेंगे। पहले ये Animation आएगा, उसके बाद ये आएगा और तीसरे नंबर पर ये वाला आएगा। अगर आप इनका क्रम बदलना चाहते हैं तो यहाँ से उठा के आप इस टाइमलाइन से किसी भी स्लाइड को आगे पीछे कर सकते हैं। तो मैंने बिग गाइड जो है बीच में ले लिया है और उसके बाद मैंने जो कंप्यूटर है वो लगाया है। अब देखिए इस पर डबल क्लिक करके मैं यहाँ पे इसका जो ड्राइंग हैंड है वो चेंज कर दूंगा। तो ये जो पेन है उसे हम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसे ओके कर देंगे और नीचे से भी इसे ओके कर देंगे। तो अब यहाँ पे देखिए इसके लिए एक अलग हैंड है, इसके लिए अलग है और इसके लिए अलग है। अब दोबारा से हम इसे प्ले करके देखते हैं। यहाँ पे आपको जाना है और प्ले कर देना है। अब देखिए ये जो इमेज है अभी जूम नहीं हुई है। अगर मैं इसको जूम पे लगा देता तो क्या होता, ये तीनों इमेजेस हैं वो एक साथ में हमें दिखाई देती हैं। एक बार मैं आपको और करके दिखा देता हूँ। ये जूम एट एंड पे मैंने क्लिक कर दिया। अब देखिए यहाँ पे क्लिक करने से क्या होगा कि जितने भी Animation अभी हमने बनाए हैं वो साथ में एक जब लास्ट होगा स्लाइड का तो सब एक साथ दिखाई देने लग जाएंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब ये सब कुछ तो बन गया। अब इस पे आवाज़ आप अपनी कैसे अपलोड करेंगे, उसके लिए आपको सिंपल यहाँ पे जाना है, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आपका माइक्रोफोन दिखाई देगा। Animation के साथ में आप यहाँ से आवाज़ को अपनी को रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो ऑप्शन है वो है म्यूजिक ऐड करने का। अगर आप इस Animation के साथ में कोई म्यूजिक लगाना चाहते हैं तो इस पे जाइए, यहाँ पर ढेर सारे आपको म्यूजिक दिख जाएंगे। किसी भी एक म्यूजिक को सेलेक्ट कर लीजिए, जैसे ये वाला, और सेलेक्ट करने के बाद में अगर आपका Animation बहुत बड़ा है, आप चाहते हैं सिंपल यही म्यूजिक चलता रहे, तो यहाँ से आप लूप ट्रैक पर क्लिक कर दीजिए और इसे यहाँ से जोड़ दीजिए। तो आपने Animation जितना भी लंबा बनाया है, चाहे 10 मिनट का, चाहे 5 मिनट का, चाहे 15 मिनट का, तो उस पर जो म्यूजिक है वो लूप में प्ले होता रहेगा। आपको बार-बार जो म्यूजिक है वो ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे ये जो ऑप्शन है ये इसकी वाइट बैकग्राउंड को बदलने के लिए है। अगर आप चाहते हैं कि जो वाइट बैकग्राउंड है वो डिस्प्ले ना हो और कोई बैकग्राउंड आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें, तो यहाँ पे ढेर सारे बैकग्राउंड्स दिए गए हैं। तो यहाँ से आप कोई भी एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये वाली मैं सेलेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर एक पेपर जैसी कुछ बैकग्राउंड आ गई। अब मैं कोई और सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये मैंने मार्वल वाली कुछ सेलेक्ट की है। इसके बाद मैं आपको एक और करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, अब यहाँ पर आप चाहें तो सॉफ्ट एजेस भी दे सकते हैं। तो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है और ये, ये देखिए कुछ इस तरह का आपका जो Animation है, आपका जो whiteboard animation है वो दिखाई देगा। एक बार इसे प्ले करके देख लेते हैं। ये देखिए, और ये सभी अभी जूम हो जाएंगे। YouTube पर वीडियोस बनाने के लिए, इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाने के लिए इसका इस्तेमाल कीजिए। यहाँ पर लास्ट में video कैसे बनाते हैं, तो ये जो शेयर वाला बटन है इस पर आपको क्लिक करना है। और अगर आप चाहते हैं कि जो आपका video है वो लास्ट में जूम करे तो इस पर टिक लगी रहने दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि जूम ना करे तो टिक हटा दीजिए। अब आप यहाँ देखेंगे आपको चार पांच ऑप्शन मिलेंगे। अगर आप चाहते हैं कि ये जो Animation है वो पावर पॉइंट में कन्वर्ट हो जाए, डाउनलोड एज अ पीपीटी, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप वीमो पे अपलोड करना चाहते हैं तो इसे यहाँ से कर सकते हैं। यूट्यूब पे सीधे पब्लिश करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसे एम्बेड करना चाहते हैं, इसका शेयरिंग लिंक चाहते हैं, आप यहाँ से ले सकते हैं। और सिस्टम में अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा एवीआई का, विंडोज़ Animation फाइल का, पीएनजी और जेपीजी इमेजेस में भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और क्विक टाइम मूवी का भी यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। तो हम एवीआई में इसको डाउनलोड करते हैं। यहाँ पे आपको video के साइज़ का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर साइज़ दिया गया है फुल एचडी, स्टैंडर्ड एचडी और उसके बाद नॉर्मल साइजेस। आप जिस भी साइज़ में चाहें उस साइज़ में अपने video को डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेम रेट आपको 25 ही लगे रहने देना है, क्योंकि एक सेकंड में हमारे यहाँ जो स्टैंडर्ड फ्रेम रेट है वो 25 ही होता है। इसके बाद आप यहाँ से अपने Animation को नाम दे सकते हैं। तो यहाँ से मैं इसको एक नाम दे देता हूँ। तो ये जो मेरा Animation है ये डेस्कटॉप पे सेव होने वाला है। बस इसे यहाँ से ओके कर दीजिए और थोड़ी देर इंतजार कीजिए। ये जो आपका पूरा video है वो रेंडर होना शुरू होगा। आपके सिस्टम की स्पीड के ऊपर भी डिपेंड करता है कि ये जो Animation है वो कितनी देर में बन जाएगा। तो ये देखिए Animation कंप्लीट हो गया है, video रेंडर होके तैयार हो गया है। 13 सेकंड का ये Animation बना है। चलिए इसे प्ले करके देख लेते हैं अपने video प्लेयर में। तो आशा है ये video आपको ज़रूर पसंद आया होगा और आप whiteboard animation बनाना सीख गए होंगे।